Good morning all of you. मैं Vinay Kumar Pandey. सबसे पहले मैं अपने विद्यार्थियों को अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करते हैं। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से उत्कर्ष हिंदी पाठमाला जो वर्ग छः से लिया गया है, पाठ तेरह, पाठ का नाम पापा जब बच्चे थे। इस पाठ में जो प्रश्न दिया गया है उन प्रश्नों का मैं स्पष्टीकरण करने जा रहा हूँ। सबसे पहले इसमें पाठ चर्चा दिया गया है, उन प्रश्नों को मैं स्पष्ट कर देने जा रहा हूँ। पहला प्रश्न है, बचपन में पापा को कहाँ ले जाया गया? उत्तर, बचपन में पापा को सर्कस दिखाने ले जाया गया। दूसरा, रिंग मास्टर के पास क्या-क्या हथियार थे? रिंग मास्टर के पास चाबुक और पिस्तौल थी। तीसरा, शेर किस बात से डरता था? उत्तर, शेर आंखों से डरता था। चौथा प्रश्न, पार्क में क्या ले जाने जाना मना था और क्यों? पार्क में कुत्ते ले जाना मना था क्योंकि आदमी की नज़र को जानवर बर्दाश्त नहीं कर सकता। पठान से प्रश्न किया गया है जो लिखने के लिए पठांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर आपको रिंग लिखना, जो पठांश इस तरह से दिया गया हुआ है आपके बुक में, तो आप लोग अपने बुक में पठांश को पढ़िएगा। मैं उन प्रश्नों को स्पष्ट कर दे रहा। पहला प्रश्न है, रिंग मास्टर ने अभिवादन कैसे किया? उत्तर, रिंग मास्टर ने दिल पर हाथ रखकर चारों तरफ झुककर दर्शकों का अभिवादन किया। दूसरा प्रश्न है, पापा ने क्या फैसला किया? उत्तर, पापा ने फैसला किया कि बड़े होकर रिंग मास्टर बनेंगे। अब तीसरा प्रश्न, छोटे कुत्ते की जरूरत क्यों थी? सिखाने की वजह से छोटे कुत्ते की जरूरत थी। अब सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। पहला प्रश्न है, पापा क्या बनना चाहते थे? तो उत्तर, रिंग मास्टर। दूसरा प्रश्न, सिखाने की शुरुआत किससे हुई? कुत्ते से। तीसरा नंबर, जानवर किस चीज़ से डरते हैं? निगाह से। अधिकतम शब्दों में उत्तर लिखना है। पहला प्रश्न है, रिंग मास्टर शानदार क्यों था? उत्तर, रिंग मास्टर शानदार था क्योंकि वह बहुत ही शानदार पोशाक पहना था। दूसरा प्रश्न, रिंग मास्टर को देखकर शेर की क्या प्रतिक्रिया हुई? उत्तर, शेर स्टूल पर बैठ जाता, पीपे पर उछलकर चढ़ जाता, मरा होने का नाटक करता। अब तीसरा प्रश्न है, पार्क में पापा को कैसा कुत्ता मिला? तो उत्तर, पार्क में बहुत छोटा और सफ़ेद बड़ी बड़ी काली आंखों वाला कुत्ता मिला। चौथा प्रश्न, क्या कारण था कि पापा शुरू में छोटे जानवर को सिखाना चाहते थे? उत्तर, पापा शुरू में छोटे जानवर को सिखाना चाहते थे क्योंकि वह जानते थे कि शेर और चीतों जैसे बड़े बड़े जानवर नौसिखियों के मतलब के नहीं थे। पांचवा नंबर, कुत्ता क्यों उछल पड़ा? नज़दीक जाने की वजह से कुत्ता उछल पड़ा। छठा नंबर, पापा को इंजेक्शन क्यों लगवाने पड़े? कुत्ते के काटने की वजह से पापा को इंजेक्शन लगवाने पड़े। अब मूल्याधारित प्रश्न है, उन प्रश्नों में से एक का उत्तर आपको लिखना है, मैं तीसरे का उत्तर स्पष्ट कर दे रहा हूँ। खेलते समय क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आप अपने से भी लिख सकते हैं, मैं भी एक एग्जाम्पल के तरफ लिख दे रहा हूँ। किसी प्रकार का खेल अगर खेला जाए तो सावधानी बरतनी चाहिए। एक बार सिवान के युवा क्रिकेटर रमेश को ग्राउंड में लगी चोट ने हम सभी से छीन लिया। वह कैच लेने की कोशिश के दौरान साथी खिलाड़ी से टकरा गया था। खेलने के वक्त नई सोच, समझ, शक्ति और एकाग्रता पर विशेष ध्यान देना चाहिए। तो यह वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो इस वीडियो के लिए लाइक ज़रूर करें और साथ ही अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार देख रहे हैं तो नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करके साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं सिक्स टू टेन के लिए जो भी हिंदी और अंग्रेजी से संबंधित वीडियो बनाने जाऊं वह वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks all of you, have nice day.